दोस्तों आज मैं आपको रंग गोरा करने की चर्मिसीद और आजमिता घरी टोट की बताऊंगी देखेगा ये घरी टोट का जो मैं आपको बताऊंगी आप लोग के लिए बहुत फायदामन साबित होगा लेकिन हमारे माशिरे में कौन है जिसको रंग गोरा पसंद नहीं है चाहे वो मर्द हो या फवादीन हर कोई गोरा होना चाता है लेकिन बाश लोग बजारी करीवे इस्तमाल करके अपना चैरा खुपसरत बनाने की पजाए और ज़्यादा बेहानत बना लेते हैं मैंने इसी लिए इस मौज़ो को चुना है ताके आप लोग घर में ही बहुत सी चीज़े हैं जिसका इस्तमाल करके अपने रंग में पहतरी वा सकते हैं चन्टोट के पताने से पहले मेरी आप सबस्प्राइब लाज़न करें जैसे कि आप सबस्क्राइब करेंगे पास एक पैल बनी नजर आए कि आपने उस पैल को दबा देना है इससे की फाइदा होगा कि मेरी रोजाना की तमाम वीडियो की अप्रियों साब को सबसे पहले में एक चंबल खुश्क दूद निम्बू का रस बदाम का आई लेकल मिलाएं और चेहरे पर लगाएं 15 मिन तक लगा रहने थें। फिर मूँ पानी से साफ करें। लेमन के जूस में हलती मिलागवर पीष बना लगाएं। और इसको चहरे पर लगाएं से और इसके इलावेर में बलाई मिलाकर रात को सोथे वक्त लगाएं कुछ देल बाद हलका मसाज करके उतार लिए इससे ना सिर्फ रंगत अच्छी होगी बलके दानों और दाग धबों में भी फरक बर जाएगा पोदी में की पत्तियां पानी में डाल कर उबार लें और इनको निहार मूँ पीरें ये भी रंग बहतर करने में आपकी म मसाम साफ हो जाएंगे एक देख की हुए पानी लेकर उबार लें अब इससे चेहरे पर भापने याद रखिए पानी ज्यादा गरम ना हो इमीद करती हूं दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी आप लोगो से रिक्वेस्ट है कि आप मेरी वीडियो को शेयर भी करें ताकि मेरी वीडियो तुसी और के भी खामा सकें इंशालला फिर मिलती हूं अपने नेक्स वीडियो के साथ लबास अला ख्याल रखिएगा अल्ला हाफिज वाली तमाम वीडियो आप तक पहुंचते हैं